Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज की इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके इस रिलेशनशिप का past, present, near future, final future, love messages भी देखेंगे और आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Personal Reading के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। डायरेक्ट कॉल नहीं करना है, कॉल रिसीव नहीं किया जाता और बार बार परेशान करते हो आप तो आपको ब्लॉक कर दिया जाता है, ठीक है। तो इससे बेटर है कि आप व्हाट्सएप पे हाई करो, डिटेल्स मिल जाती है, कॉल कर कर पूछने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। टू मैसेज दीजिए यूनिवर्स। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाएगी, आपसे रीडिंग बहुत ज़्यादा रेजोनेट करेगी, ठीक है। इनके इस रिलेशनशिप में करंट में क्या चल रहा है, इनके इस रिलेशनशिप में करंट में क्या चल रहा है, आपके रिश्ते का करंट है। सबसे पहले करंट एनर्जीज निकाली जाती है, लेकिन पढ़ेंगे हम पहले पास्ट ही, ठीक है। तो आपके रिश्ते की करंट एनर्जीज है। इस रिश्ते का पास्ट बताए, इस रिश्ते के पास्ट में क्या हुआ है, तो ये आपके रिश्ते का पास्ट है। इस रिश्ते का नियर फ्यूचर अगले पंद्रह बीस दिन एक महीने में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, अगले पंद्रह बीस दिन एक महीने में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, अगले पंद्रह बीस दिन एक महीना इस रिश्ते में क्या हो सकता है। आपके इस रिलेशनशिप का फाइनल फ्यूचर क्या है, इस रिश्ते का फाइनल फ्यूचर क्या है, आपके इस रिश्ते का फाइनल फ्यूचर, या आपके रिश्ते का फाइनल फ्यूचर है, ठीक है। इन कार्ड्स को हम साइड में रख देते हैं। आपके रिश्ते की पास्ट की बात करूं तो सबसे पहले पास्ट के कार्ड से यहाँ पे जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, टॉरस, को कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। नंबर फोर एट वन आपके आपके पर्सन का बर्थ डेट हो सकता है। और रिसेंट पास्ट में हंड्रेड परसेंट आपके इस रिश्ते में थर्ड पार्टी आई है, थर्ड पार्टी रोमांटिक है और जो कि आपके पर्सन की फैमिली में कोई रूड पर्सन है, शायद इनकी मम्मी हो सकती है, जिनकी वजह से आप दोनों का रिश्ता ब्रेकअप हुआ है, ठीक है। जिनकी वजह से आपके पर्सन ने थर्ड पार्टी को स्वीकारा है, आपके पर्सन ने किसी से शादी करी है, आपको बहुत पेनफुल ब्रेकअप इस पर्सन ने दिया है। उसके बाद आपकी रातों की नींदें उड़ गई, बहुत बहुत टाइम आपने प्रे किया है भगवान से, बहुत आपके पर्सन को मैनिफेस्ट किया है, बहुत मैनिफेस्ट किया है, रोज दुआ करते हो भगवान से कि आपका पर्सन आपको मिल जाए, ये जो भी थर्ड पार्टी आपके रिश्ते से चली जाए। और बहुत टाइम से, मतलब तब तब से लेके आज तक आप सिर्फ, तब से लेकर आज तक आप सिर्फ और सिर्फ आपके इस रिश्ते की थर्ड पार्टी हटने का इंतजार कर रहे हो, आपके पर्सन का वापस आने का इंतजार कर रहे हो। आप, आपके पर्सन ने आपको पास्ट में बहुत रूड एनर्जीज दी थी और आपने इस रिश्ते के लिए एफर्ट्स भी बहुत लगाए थे। इस पर्सन ने बहुत इंसल्ट करी, बहुत आपको नहीं नहीं ऐसी बातें सुनाई है, लेकिन फिर भी आपने इस पर्सन के लिए एफर्ट्स लगाना बंद नहीं किया। आपने दिल से इस रिश्ते के लिए फिर भी एफर्ट्स लगाए। आपके पर्सन का हर अत्याचार, हर गुस्सा, जैसा उन्होंने आपको ट्रीट किया, आपने सब कुछ झेला है इस रिश्ते में, लेकिन फिर भी आपके पर्सन तस से मस नहीं हुए और इनका दिल आपके लिए नहीं पिघला। ठीक है, इस पर्सन ने आपको बहुत रुलाया है। अब ये भी हो सकता है कि इस पर्सन ने आपको जानबूझकर ऐसी एनर्जीज दी ताकि आपके अंदर भी इनके लिए नफरत आ सके और आपको इनको भुलाना आसान हो जाए। ये भी एक रीजन होता है कि आपके पर्सन ने आपको उस टाइम पे ऐसी बहुत ज्यादा रूड एनर्जीज दी थी, ठीक है, क्योंकि दिल तो इनका भी बहुत था इस रिश्ते के ऊपर वर्क करने का, लेकिन शायद उस टाइम पे भी इनको लग रहा था कि वो कुछ नहीं कर पाएंगे और तब से लेके अब तक भी इनको यही लग रहा है, ठीक है। अगर आपके रिश्ते की करंट की बात करूं, करंट में आपके रिश्ते में क्या चल रहा है, हंड्रेड परसेंट हो सकता है कि ये पर्सन आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको कॉल मैसेज करने की कोशिश कर रहे हैं, आपसे कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं जिससे कि मैंने बोला ये जो भी थर्ड पार्टी है वो आपको दिखा रहे हैं करंट में कि वो थर्ड पार्टी के साथ है तो जरूर, लेकिन उनसे प्यार तो नहीं करते, प्यार वो सिर्फ आपसे करते हैं, वो आपके साथ रहना चाहते हैं, वो आपके साथ रिश्ते में रीयूनियन चाहते हैं, आपके साथ रिश्ते में लाइफ टाइम तक रहना चाहते हैं और आपको कभी भी मतलब कि इनजस्टिस फील नहीं होगा, वो आपको इतना प्यार करेंगे। बस हो सकता है कि ये पर्सन आपको ऐसा कुछ कह रहे हैं कि वो आपसे शादी नहीं कर सकते। बाकी अगर आप लड़की हो तो जैसे कि कोई किसी बीवी को जो अधिकार मिलते हैं, एक बीवी को जो अधिकार मिलते हैं वो हर एक अधिकार आपके पर्सन आपको देना चाहेंगे, बस वो आपसे शादी नहीं करना चाहेंगे। करंट में आपके पर्सन आपको ऐसा कुछ बोल रहे हैं, मतलब कि ये इस रिश्ते में आपको बहुत सारा प्यार तो फील, मतलब कि ये इस रिश्ते में बहुत सारा प्यार फील तो करा रहे हैं, लेकिन रिस्पेक्टफुल लाइफ आपको देने के लिए करंट में भी रेडी नहीं है, ठीक है। ऐसा पेंटाकल्स है यहाँ पे। अब भले आप लड़का है लड़की है जो है, ठीक है, लेकिन आपके पर्सन आपको करंट में शादी करने के लिए रेडी नहीं है। बाकी आपसे प्यार करने के लिए, आपको हेल्प करने के लिए, फाइनेंशियली हर चीज के लिए आपके पर्सन करंट में रेडी है, ठीक है। आपको बड़ा वाला कमिटमेंट ऑफर देना चाहते हैं, लेकिन इस कमिटमेंट ऑफर में शादी नहीं है, सिर्फ जो कि प्यार है, हेल्प है और जो कि लाइफ टाइम रहने की प्रॉमिस है आपके लिए, ऐसा है, ठीक है। और इस वजह से करंट में हो सकता है कि आप अपने पर्सन की बातें सुन तो रहे हो, सुन तो रहे हो, लेकिन आप अपनी फीलिंग्स छुपा रहे हो इस पर्सन से। आप लग रहा है कि ऐसे रिश्ते का मैं क्या करूं, ऐसा रिश्ता मेरे किस काम का, मेरा क्या फ्यूचर है, मैं मुझे भी तो मुझे भी तो समाज में जीना है, ऐसी एनर्जी से, ऐसा तेरे साथ रिश्ते में रहने से क्या समाज मुझे वैल्यू देगा? आप लड़का है लड़की है जो है, ठीक है, ऐसे रिश्ते को कोई नहीं पूछता है, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से फील हो रहा है करंट में, इस वजह से भले आपके पर्सन आपको ऑफर कर कर इस रिश्ते को बैलेंस करना चाहते हैं, लेकिन आप इस रिश्ते में करंट में अपनी फीलिंग्स हाइड कर रहे हो। अब आप अपने पर्सन को जैसे कि अपनी फीलिंग्स भी नहीं दिखाते और पहला वाला प्यार भी नहीं फील कराते, ठीक है। इस वजह से आपके पर्सन को अब समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर इनको इस रिश्ते में क्या करना चाहिए, ठीक है।
ये आपके रिश्ते की करंट एनर्जीज है। अगर फ्यूचर की, नियर फ्यूचर की बात करूँ, हंड्रेड परसेंट ये पर्सन आपसे मिलने के लिए आ सकते हैं, कोई गिफ्ट लेकर आएंगे आपसे मिलने के लिए। आपके पास की बातों का आप बहुत ज़्यादा डिस्कस करोगे और डिस्कशन में थर्ड पार्टी का डिस्कशन बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। आप इस पर्सन से नाराज़ दिखाई दे रहे हो, रोते हुए दिखाई दे रहे हो, आप इस पर्सन को बहुत रिक्वेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हो, जैसे कि मतलब होता है ना प्यार से इनको जैसा जताना कि आ, आप इनसे कितना प्यार करते हो, प्लीज़ थर्ड पार्टी को हटा दो, प्लीज़ कुछ तो ऐसा करो, मैं तेरे बिना नहीं रह सकती, तुझे पता है तूने तो फिर भी मुझसे मूव ऑन किया, मैंने तो, मैंने तो तुझसे आज भी मूव ऑन नहीं किया, मैं आज भी तेरा इंतजार कर रही हूँ। आप इस तरह से इनको रो-, रोते रोते बोलते हुए दिखाई दे रहे हो। नियर फ्यूचर अगले पंद्रह बीस दिन एक महीने में होगा, ठीक है। आप दोनों खुश रहोगे उस टाइम पे। बस आप जो इनसे इनको बोलना चाहते हो ना, आपके पर्सन आपकी वो बातें मानने के लिए रेडी नहीं होने वाले, ठीक है। तो आप सैड एनर्जीज में, मतलब कि स्टार्टिंग में आपको अच्छी एनर्जीज फील होगी, उसके बाद आप सैड एनर्जीज में चले जाओगे, ठीक है। अगर आपके रिश्ते के फाइनल फ्यूचर का बात करूँ, फाइनल फ्यूचर यही है कि ये पर्सन ये जो है ना, ये थर्ड पार्टी को निकलवा निकालने के लिए नाकाम रहेंगे और ये आपके सामने रोते रहेंगे, आपको अपना प्यार फील कराते रहेंगे और आपको रिक्वेस्ट करते रहेंगे कि आप इस पर्सन के साथ रिश्ते में रहो, लेकिन आप इस पर्सन को छोड़ दोगे, ठीक है। ये टॉवर आपके साइड से आया है, आप इस पर्सन को इस थर्ड पार्टी की वजह से छोड़ दोगे और आप अपने घर वालों की मर्जी से किसी और से शादी कर लोगे, ठीक है। आप अपने पर्सन को रिजेक्ट करोगे फ्यूचर में, क्योंकि आपको ऐसा रिश्ता नहीं चाहिए, ठीक है। आपने पहले बहुत हार्ट ब्रेक झेला है, बहुत रोया है, अब आप इस पर्सन को रुलाओगे फ्यूचर में, लेकिन फिर भी ये पर्सन तस से मस नहीं होने वाले, ठीक है। ये रोएंगे, तड़पेंगे, लेकिन ये अपने घर वालों के अपोजिट नहीं जाएंगे और ये जो भी रोमांटिक थर्ड पार्टी है, इस रोमांटिक थर्ड पार्टी को निकलवाने के लिए रेडी नहीं होने वाले, ठीक है। तो आप इनको जो कि बहुत ज्यादा हार्ट ब्रेक देकर इस रिश्ते से जाते हुए दिखाई दे रहे हो फ्यूचर में। अभी ये जो भी एनर्जीज आई है, ऐसे एनर्जीज में हम आपके लिए लव मैसेज देख लेते हैं, आपके पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं इस वक्त, आपके पर्सन आपको इस वक्त क्या कहना चाहते हैं, इस वक्त आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि वो तो फ्यूचर है, ठीक है, जब होगा तब आपको पता चलेगा। तो हम आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए लव मैसेज देख लेते हैं, करंट में आपके पार्टनर क्या कहना चाहते हैं। कीप स्माइलिंग, आपको कह रहे हैं कि आप स्माइल करते रहो। Unexpected changes in your life, जैसे कि टॉवर आया था, राइट। तो टॉवर ये भी शो करता है कि अनएक्सपेक्टेडली ऐसा कुछ हो जाएगा कि आपका भी दिल इस पर्सन के लिए रोएगा नहीं। अ, जैसे कि आपको भी अपना फायदा दिखाई देगा, आपको आपके पर्सन से बेटर पर्सन कोई मिल जाएगा, जैसे कि लुक में भी बेटर, फाइनेंशियली भी बेटर, प्रैक्टिकली आप सोचोगे, हो सकता है कि अनएक्सपेक्टेडली आप अपनी जिंदगी को खुद ही चेंज कर दो, ठीक है। जो करंट में अगर आपको लग रहा है ना कि आप तो इस पर्सन के बिना जी ही नहीं पाओगे, वो एनर्जीज आपके अंदर की चली जाएगी, ठीक है। ऐसा होगा, अनएक्सपेक्टेडली होगा। ओम नारायणाय नमः, इस मंत्र का आपको चैंटिंग करना है। नॉट इंटरेस्टेड करंट में, जैसे कि आप इस पर्सन के अंदर इंटरेस्टेड हो ही नहीं। चैट रेड, चैंट रेड तारा मंत्रा, ओम तारे तम सोहा, इस मंत्र को आप चैंट कर सकते हो। ग्रीडी सेल्फिश आपके पर्सन है, आपको अच्छे से पता है।
आपकी आत्मा से प्यार करते हैं। जैसे कि मैंने बोला कि ये दुनिया के सामने आपको स्वीकार नहीं करना चाहते, लेकिन ये आपकी वाइब्रेशंस में जीना पसंद करते हैं। तो बस आपको सोचकर भी ये पर्सन खुश है, बस ऐसा सोचकर कि आप इस पर्सन से बहुत प्यार करते हो, इस एनर्जीज में भी आपके पर्सन बहुत खुश है, ठीक है। तो ये आपके आत्मा से प्यार करते हैं, भले आपकी बॉडी इनके पास हो या ना हो, मतलब कि भले आप फिजिकली एक दूसरे के साथ रहो या ना रहो, ऐसी एनर्जीज में आपके पर्सन करंट में है, ठीक है। Divine angel support you to next steps. आपकी जिंदगी में नेक्स्ट क्या होने वाला है ये डिवाइन एंजल्स आपको सपोर्ट करेंगे आपका डिसीजन लेने के लिए, ठीक है। मनी लॉस हो सकता है कि करंट में आपके पर्सन किसी लॉस से गुजर रहे हैं। वेनसडे मंडे आपको शायद आपके पर्सन का मैसेज आने के चांसेस है। ब्लेम मत करो इनके ऊपर अगर आपसे बात करने की कोशिश करते हैं तो, ठीक है। ब्लेम मत करो अगर आप इस पर्सन से बात करना चाहते हो, अगर आप इनके साथ रिश्ते में रहना चाहते हो तो इनके ऊपर ब्लेम मत करो, क्योंकि अगर आप ब्लेम करोगे तो फिर आपके झगड़े और ज्यादा और ज्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। रेड साड़ी ब्लू शर्ट, अगर आप लड़की हो तो आपके पर्सन को आप, आपको रेड साड़ी में देखना बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, और अगर आप लड़का हो तो ब्लू शर्ट में देखना बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। तो टैरो का देखिए क्या होता है, वैसे भी आपको पता है कि कलेक्टिव के एनर्जीज है, आपकी Personal Reading नहीं है, तो जो फ्यूचर आया है जरूरी नहीं कि वो आपका हो, ठीक है। कुछ लोगों से रेजोनेट हो जाएगा, कुछ लोगों से नहीं भी होगा। तो अगर आपको लगता है कि नहीं ये मेरे रिश्ते का फ्यूचर नहीं हो सकता, इतना नेगेटिव तो नहीं हो सकता, तो डेफिनेटली आप अपनी Personal Reading में आपके रिश्ते का फ्यूचर चेक करा सकते हो, ठीक है। तो इतना नेगेटिव होने की जरूरत नहीं होती है क्योंकि कलेक्टिव की एनर्जीज है, ठीक है। तो हम देखते हैं जो भी एनर्जीज आई है, ऐसी एनर्जीज में माँ काली की तरफ से आपके लिए क्या एंजल गाइडेंस आता है। ये जो भी एनर्जीज आई है ऐसी एनर्जीज में माँ काली आपको क्या एंजल गाइडेंस देना चाहेंगी, माँ काली आपको क्या एंजल गाइडेंस करना चाहेंगी, माँ काली आपको क्या एंजल गाइडेंस करना चाहेंगी। खड़गा, खड़गा आया है यहाँ पे, आप देख पाओगे करंट एनर्जीज में जैसे कि आपको हर साइड से नेगेटिव एनर्जीज ही फील हो रही है, ठीक है। अगर आप इस रिश्ते में अच्छा भी करने के लिए जाओ फिर भी बुराई हो रहा है, और कुछ ना भी करो फिर भी बुराई हो रहा है, तो आप कंफ्यूज मत रहो। आपको माँ काली करंट में कह रही है कि इस वक्त तो इस रिश्ते में आपके लिए कुछ नहीं रखा है, तो इस नेगेटिव एनर्जीज को फेस करने से बेटर है कि कुछ टाइम के लिए अपने आप को इस रिश्ते से दूर करो, ठीक है। अपने आप में रहो, खुद से प्यार करो और कुछ टाइम के लिए इस पर्सन को स्पेस दे दो, ताकि ये जो नेगेटिव एनर्जीज करंट में आप दोनों के बीच है वो हट जाए, ठीक है। वो हटेगी, बस टाइम लगेगा। इस वक्त आपको अपने आप के ऊपर फोकस करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। ये कंफ्यूजन वाली एनर्जी से निकलो और नेगेटिविटी से बेटर है कि अकेला रहा जाए, ठीक है। तो कुछ टाइम के लिए आप भी अकेले रहो और आपके पर्सन को भी स्पेस दे दो, ठीक है। तो यस, यही ही रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Personal Reading के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।